आज मैं आपको दसवीं कक्षा के अर्थशास्त्र का दूसरा अध्याय पढ़ाऊँगा, जिसका नाम है भारतीय अर्थव्यवस्था के क्षेत्र। इसके अंतर्गत यदि किसी भी अर्थव्यवस्था को पूर्ण रूप से समझना है तो विभिन्न क्षेत्रों का अध्ययन बहुत ज़रूरी है। विभिन्न क्षेत्र कई प्रकार के होते हैं, जैसे प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीय क्षेत्र, तृतीय क्षेत्र, संगठित क्षेत्र, असंगठित क्षेत्र, निजी क्षेत्र और सार्वजनिक क्षेत्र। सबसे पहले मैं आपको प्राथमिक क्षेत्र के बारे में बताता हूँ। प्राथमिक क्षेत्र प्रमुख रूप से कृषि पर आधारित होता है। कृषि क्षेत्र में की गई सभी क्रियाएँ प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत आती हैं, जैसे कृषि क्षेत्र में किसान द्वारा की गई खेतीबाड़ी, मछली पालन, दूध का उद्योग, यह सब प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत ही आता है। प्राथमिक क्षेत्र प्रमुख रूप से प्राकृतिक संसाधनों का प्रत्यक्ष रूप से प्रयोग करता है। इसे मैं आपको एक उदाहरण के द्वारा समझाने का प्रयत्न करता हूँ। जैसे कपास की खेती। कपास की खेती पूर्ण रूप से प्राकृतिक पर निर्भर करती है। जैसे कपास की खेती के लिए जलवायु, सूरज की रोशनी आदि निर्भर होता है। प्राथमिक क्षेत्र को कृषि क्षेत्र या सहायक क्षेत्र भी कहते हैं। भारत की अर्थव्यवस्था में अधिकतर लोग प्राथमिक क्षेत्र पर ही निर्भर हैं, क्योंकि आज भी भारत की जनसंख्या का बहुत बड़ा भाग ग्रामीण क्षेत्रों में ही रहता है। अगला क्षेत्र है द्वितीय क्षेत्र। द्वितीय क्षेत्र को औद्योगिक क्षेत्र भी कहते हैं। यह क्षेत्र प्राथमिक क्षेत्र के बाद आता है। द्वितीय क्षेत्र क्या करता है? द्वितीय क्षेत्र प्राथमिक क्षेत्र में उत्पादित वस्तुओं का प्रयोग करता है तथा उन्हें अंतिम वस्तुओं के निर्माण में सहायक होता है। द्वितीय क्षेत्र में औद्योगिक क्षेत्र आते हैं। इसके लिए मैं आपको एक उदाहरण के द्वारा समझाता हूँ, जैसे कि कपास की खेती। कपास से सूत काटना, उसके पश्चात कपड़ा बुनना, यह द्वितीय क्षेत्र के अंतर्गत ही आता है। इसी प्रकार गन्ना उद्योग। गन्ना उद्योग प्राथमिक क्षेत्र में आता है, परंतु गन्ने से चीनी और गुड़ बनना यह द्वितीय क्षेत्र के अंतर्गत आता है। इसी प्रकार मिट्टी से ईंट बनना यह द्वितीय क्षेत्र के अंतर्गत आता है। अर्थात द्वितीय क्षेत्र पूर्ण रूप से प्राथमिक क्षेत्र पर निर्भर करता है।
द्वितीय क्षेत्र में जो भी रोज़गार प्राप्त होते हैं, वह पूर्ण रूप से प्राथमिक क्षेत्र पर ही निर्भर करते हैं। मान लीजिए यदि कोई किसान अपने गन्ने को चीनी मिल में बेचना नहीं चाहता तो क्या चीनी मिल बंद हो जाएगी? इसका जवाब हाँ या ना कुछ भी हो सकता है। हो सकता है चीनी मिल अपना वह उद्योग, वह काम धंधा बंद करके कोई दूसरा काम करने लगे, जिससे बेरोजगारी नहीं होगी और चीनी मिल बंद भी नहीं होगी। परंतु कहीं ना कहीं दोनों क्षेत्र एक दूसरे पर निर्भर रहते हैं। प्राथमिक क्षेत्र अर्थात कृषि क्षेत्र के लिए ट्रैक्टर की आवश्यकता होती है और ट्रैक्टर का उत्पादन कहीं ना कहीं द्वितीय क्षेत्र में होता है। प्राथमिक क्षेत्र में कई वस्तुओं का उपयोग किया जाता है, जैसे ट्रैक्टर का उत्पादन द्वितीय क्षेत्र में होता है। यदि कृषि क्षेत्र नहीं होगा तो औद्योगिक क्षेत्र भी नहीं होगा। दूसरी तरफ़ औद्योगिक क्षेत्र भी पूर्ण रूप से प्राथमिक क्षेत्र पर निर्भर करता है। दोनों क्षेत्रों की आपस में अंतर निर्भरता होती है। तीसरा क्षेत्र आता है तृतीय क्षेत्र। इसे सेवा क्षेत्र भी कहते हैं। इसके अंतर्गत संचार, परिवहन, कई अन्य क्रियाएँ आती हैं। सेवा क्षेत्र प्रमुख रूप से प्राथमिक क्षेत्र और द्वितीय क्षेत्र के बीच तालमेल बैठाने का प्रयास करता है। एक उदाहरण के द्वारा मैं आपको समझाने का प्रयत्न करता हूँ। प्राथमिक क्षेत्र में अर्थात कृषि क्षेत्र में जो भी उपज हुई, जैसे गेहूँ, गेहूँ का उत्पादन हुआ, उस गेहूँ को आटा मिल तक ले जाने का काम परिवहन के द्वारा होगा और यह परिवहन किसमें आया? तृतीय क्षेत्र के अंतर्गत। तत्पश्चात उस गेहूँ से आटे का उत्पादन होगा। आटे का उत्पादन किसमें आया? औद्योगिक क्षेत्र में, अर्थात द्वितीय क्षेत्र में। कुल मिलाकर प्राथमिक, द्वितीय और तृतीय तीनों क्षेत्र एक दूसरे पर निर्भर होते हैं। तीनों क्षेत्रों में समान दर से विकास बहुत आवश्यक है। तीनों क्षेत्र कहीं ना कहीं एक क्षेत्र को आगे बढ़ाने में सहायक भी हैं। प्राथमिक क्षेत्र अर्थात कृषि क्षेत्र के लिए विभिन्न प्रकार के कीटनाशक द्वितीय क्षेत्र से ही प्राप्त होते हैं। इन तीनों क्षेत्रों का किसी भी अर्थव्यवस्था के सकल घरेलू उत्पाद में बहुत बड़ा योगदान होता है। सकल घरेलू उत्पाद का अर्थ है एक अर्थव्यवस्था में सभी प्रकार की अंतिम वस्तुओं और सेवाओं का मौद्रिक मूल्य। एक अर्थव्यवस्था में केवल अंतिम वस्तुओं और सेवाओं का मौद्रिक मूल्य ही लिया जाता है। प्रमुख रूप से दो प्रकार की वस्तुएँ होती हैं, एक मध्यवर्ती वस्तु, अन्य अंतिम वस्तु।
मध्यवर्ती वस्तु क्या होती है? मध्यवर्ती वस्तु वह वस्तु होती है जो अन्य किसी वस्तु के उत्पादन में सहायक होती है। अंतिम वस्तु वह वस्तु होती है जो अंतिम रूप से उपभोग के काम आती है। यदि मध्यवर्ती वस्तुओं का मूल्य एक अर्थव्यवस्था में घरेलू उत्पाद में लिया जाए तो उससे दोहरी गणना की समस्या उत्पन्न हो सकती है। जैसे गेहूँ, एक किसान द्वारा गेहूँ का उत्पादन किया गया, गेहूँ का बाजार मूल्य पांच रुपए, गेहूँ से बना आटा, आटे का बाजार मूल्य गेहूँ से अधिक होगा अर्थात आठ रुपए। आटे से बना मैदा, मैदे का मौद्रिक मूल्य दस रुपए। मैदे से ब्रेड का उत्पादन हुआ जिसका मूल्य पंद्रह रुपए। इस उदाहरण में ब्रेड अंतिम वस्तु हुई। यदि हम गेहूँ का मूल्य और उसके बाद आटे का मूल्य भी ले लेते हैं, अर्थात गेहूँ का मूल्य पांच रुपए और आटे का मूल्य आठ रुपए, अर्थात दोनों का मूल्य तेरह रुपए हो जाएगा। परंतु यदि आप ध्यान से समझें तो आटे का मूल्य जो कि आठ रुपए है, उसमें गेहूँ का मूल्य पांच रुपए पहले से ही जुड़ा हुआ है। आटे का शुद्ध मूल्य तो तीन रुपए हुआ। इसी प्रकार से यदि गेहूँ, आटा, मैदा और ब्रेड इन चारों का मूल्य जोड़ दिया जाए, जैसे पांच रुपए, आठ रुपए, दस रुपए और पंद्रह रुपए, तो इन चारों का मूल्य जोड़ के पश्चात अड़तीस रुपए बनता है। क्या एक अर्थव्यवस्था के सकल घरेलू उत्पाद में अड़तीस रुपए लेना सही है? नहीं। क्यों? क्योंकि इस अड़तीस रुपए में गेहूँ का मूल्य आप चार बार ले चुके हैं, आटे का मूल्य आप तीन बार ले चुके हैं, मैदे का मूल्य आप दो बार ले चुके हैं। इसीलिए अर्थव्यवस्था में केवल अंतिम वस्तुओं और सेवाओं के मौद्रिक मूल्य को ही लिया जाता है। यह मौद्रिक मूल्य चालू वर्ष की कीमतों और आधार वर्ष की कीमतों पर मापा जाता है। मुख्य रूप से सही मापन के लिए आधार वर्ष को ही रखा जाता है। इसी प्रकार से वर्ष 1972-73 में कृषि क्षेत्र का भारत के सकल घरेलू उत्पाद में बहुत बड़ा योगदान था, परंतु धीरे-धीरे यह योगदान लगातार कम होता गया तथा सेवा क्षेत्र का सकल घरेलू उत्पाद में योगदान बहुत अधिक बढ़ गया।
और प्राथमिक क्षेत्र एवं द्वितीय क्षेत्र का योगदान लगभग वही रहा। इसी प्रकार प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीय क्षेत्र और तृतीय क्षेत्र में श्रमिकों की अलग-अलग हिस्सेदारी होती है। 1972-73 के आंकड़ों के अनुसार प्राथमिक क्षेत्र में बहुत अधिक रोजगार था। द्वितीय तथा तृतीय क्षेत्र में रोजगार करने वाले श्रमिकों की संख्या बहुत ही कम थी, परंतु 2013-14 में यह संख्या लगातार प्राथमिक क्षेत्र में घटती जा रही है। श्रमिकों की संख्या द्वितीय क्षेत्र और तृतीय क्षेत्र में लगातार बढ़ती जा रही है। प्राथमिक क्षेत्र अर्थात कृषि क्षेत्र में बहुत अधिक योगदान जीडीपी अर्थात सकल घरेलू उत्पाद में नहीं है, लेकिन फिर भी उसमें बहुत अधिक मात्रा में कृषि उत्पादन होता है। द्वितीय और तृतीय क्षेत्र में अधिक रोजगार के अवसर हैं, परंतु प्राथमिक क्षेत्र में रोजगार के अवसर इतने नहीं हैं। प्राथमिक क्षेत्र में प्रमुख रूप से छिपी हुई बेरोजगारी भी पाई जाती है। छिपी हुई बेरोजगारी का अर्थ है कि जैसे एक किसान के पास दो एकड़ भूमि है, उस दो एकड़ भूमि में दो श्रमिकों की ही आवश्यकता है, परंतु उस किसान के पास परिवार में पाँच सदस्य हैं। यदि वह पाँचों सदस्य भी उस भूमि में कार्य करते हैं तो कहीं ना कहीं वह कार्य प्रणाली का एक भाग है। यदि उन परिवार में से तीन सदस्य किसी दूसरे कार्य में लग जाते हैं तो उस परिवार की अतिरिक्त आय भी बढ़ेगी और कृषि क्षेत्र का उत्पादन फिर वही रहेगा। द्वितीय क्षेत्र, तृतीय क्षेत्र यह प्रमुख रूप से ग्रामीण क्षेत्र से बाहर पाए जाते हैं शहरों में। शहरीकरण अधिक होने के कारण ग्रामीण क्षेत्रों से बहुत अधिक मात्रा में श्रमिक शहरों में आते हैं तथा रोजगार के अवसर ढूंढते हैं। इसका दूसरा पहलू यह भी है कि शहरी क्षेत्रों में बेरोजगारी की दर अचानक ही बढ़ जाती है। प्राथमिक क्षेत्र का उत्पादन में, अर्थव्यवस्था में बहुत अधिक योगदान है, परंतु वहाँ पर अधिक सुख सुविधाएँ ना होने के कारण लोग अपने काम को अन्य क्षेत्रों में ढूंढते हैं।
यदि एक किसान को साख अर्थात उधार आसानी से बैंकों से कम ब्याज दर पर प्राप्त हो जाए तो वह उत्पादन की मात्रा बढ़ा सकता है। नई तकनीक अर्थात ट्रैक्टर प्राप्त करने के लिए किसान के पास धन नहीं होता। कहीं ना कहीं वह साहूकार के पास जाता है और अधिक से अधिक ब्याज देता है। सरकार द्वारा इन क्षेत्रों के लिए कई प्रकार की योजनाएँ भी बनाई जाती हैं, जैसे कि मनरेगा। मनरेगा योजना सितंबर 2005 में लागू हुई थी। इसके अंतर्गत ग्रामीण क्षेत्रों में लोगों को कम से कम 100 दिन की गारंटी रोजगार देने का वादा किया गया। यदि किसी व्यक्ति को 100 दिन का रोजगार प्रदान नहीं किया जा पाता तो उसे बेरोजगारी भत्ता सरकार द्वारा दिया जाता है। इसी प्रकार से दीनदयाल उपाध्याय योजना भी सरकार द्वारा लागू की गई, जो कि शहरों में छोटे-छोटे उद्योग लगाने के लिए बनाई गई थी। सभी योजनाएँ लागू कर पाना, सभी योजनाओं का परिपूर्ण हो पाना भी आवश्यक नहीं है। यह जरूरी नहीं है कि कोई भी योजना अपने पूर्ण रूप से कार्यरत रहेगी। यह भी जरूरी नहीं है कि कोई भी योजना उसी अनुरूप में कार्य करेगी जैसा कि केंद्र सरकार ने सोचा। इसी प्रकार से प्राथमिक, द्वितीय और तृतीय, इन तीनों क्षेत्रों का अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण योगदान है। प्राथमिक क्षेत्र में कई प्रकार के लघु उद्योग, कुटीर उद्योग भी आते हैं। मैंने आपको पहले उदाहरण दिया, जैसे दूध। दूध से कई प्रकार की वस्तुओं का उत्पादन होता है। इसी प्रकार से मछली पालन, पशुपालन, एक अर्थव्यवस्था की आधारशिला प्राथमिक क्षेत्र पर ही निर्भर करती है। कोई भी अर्थव्यवस्था प्राथमिक क्षेत्र से ही चालू होती है। प्राथमिक क्षेत्र पर ही द्वितीय क्षेत्र और तृतीय क्षेत्र अधिक से अधिक निर्भर रहते हैं। यदि प्राथमिक क्षेत्र में उत्पादन नहीं होगा तो कहीं ना कहीं द्वितीय और तृतीय क्षेत्रों में बेरोजगारी दर बढ़ जाएगी। कहीं ना कहीं द्वितीय और तृतीय क्षेत्रों का योगदान एक अर्थव्यवस्था की सकल घरेलू उत्पाद में भी घट जाएगा।
इसलिए प्राथमिक क्षेत्र की आधारशिला पर ही द्वितीय और तृतीय क्षेत्र निर्भर करते हैं। अगले क्षेत्र के बारे में मैं आपको बताता हूँ, जो है संगठित क्षेत्र और असंगठित क्षेत्र। संगठित क्षेत्र वह क्षेत्र होता है जहाँ सरकार की सभी योजनाओं का लाभ श्रमिकों को मिलता है। यह वह क्षेत्र होता है जहाँ कम से कम दस श्रमिक कार्य करते हैं। यह क्षेत्र सरकार द्वारा लागू की गई सभी प्रकार की योजनाओं को मानने के लिए प्रतिबद्ध होता है। असंगठित क्षेत्र वह क्षेत्र होता है जहाँ पर एक व्यक्ति स्वयं का रोज़गार, स्वयं का काम करता है, जैसे रेहड़ी पटरी वाला, धोबी, मोची। यदि आप आसपास के अपने क्षेत्र में देखोगे तो असंगठित क्षेत्र आपको अधिक दिखाई देगा। संगठित क्षेत्र इतना अधिक मात्रा में नहीं है। सरकारी योजनाओं को, सरकारी नियमों को मानने की प्रतिबद्धता संगठित क्षेत्र में होती है, परंतु वह कहीं ना कहीं उस संगठित क्षेत्र को असंगठित क्षेत्र की तरह ही प्रयोग करते हैं, ताकि सरकारी योजनाओं को वह लागू ना कर सकें, ताकि उनका लाभ अधिक से अधिक हो। कहीं ना कहीं संगठित क्षेत्रों से लोग निकलकर असंगठित क्षेत्रों में आ रहे हैं। उन्नीस सौ बानवे के आंकड़ों के अनुसार संगठित क्षेत्रों से लगातार श्रमिकों की संख्या घटती जा रही थी। जब केंद्र सरकार ने इस ओर ध्यान दिया तो देखा गया कि संगठित क्षेत्र अपने यहाँ काम करने वाले श्रमिकों को उस प्रकार की सुविधाएँ प्रदान नहीं कर रहे जो कि सरकार द्वारा सुनिश्चित की गई हैं। सरकार ने इसको ध्यान में रखते हुए संगठित क्षेत्रों को और ज़्यादा छूट दी गई है। सरकार द्वारा संगठित क्षेत्रों को समझाया गया कि यदि वह अपने उत्पादन के स्तर को बढ़ाना चाहते हैं, श्रमिकों के कल्याण को ध्यान में रखना पड़ेगा। संगठित क्षेत्रों से असंगठित क्षेत्र में जाने का दूसरा कारण एक और भी है कि श्रमिक पूर्ण रूप से अपने आधार पर जीवन यापन कर सकता है। एक व्यक्ति सुबह नौ बजे से पाँच बजे तक नौकरी करता है।
वह संगठित क्षेत्र के अंतर्गत आता है। उसे नियमित रूप से आय प्राप्त होती है। हफ़्ते में एक या दो उसे छुट्टी मिलती है। सरकारी योजनाओं का उसे लाभ मिलता है। चिकित्सा की योजना जो सरकार द्वारा संगठित क्षेत्रों के लिए लाई गई, उनका लाभ मिलता है। परंतु दूसरी ओर असंगठित क्षेत्र, जैसे एक दुकानदार एक दुकानदार के लिए अपने दुकान में काम करने का कोई समय निर्धारित नहीं है, उसकी कोई छुट्टी निर्धारित नहीं है, उसको किसी प्रकार की कोई सरकारी योजना का लाभ नहीं मिल पा रहा। परंतु असंगठित क्षेत्र में फिर भी संख्या बहुत अधिक है, क्योंकि संगठित क्षेत्र में कहीं ना कहीं श्रमिकों का प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष रूप से शोषण ही होता है। अगला क्षेत्र है निजी क्षेत्र एवं सार्वजनिक क्षेत्र। निजी क्षेत्र वह क्षेत्र होता है जहाँ उत्पादन के सभी साधनों पर पूर्ण रूप से अधिकार किसी न किसी निजी क्षेत्र का होता है तथा इनका मुख्य उद्देश्य लाभ कमाना होता है। दूसरी तरफ़ सार्वजनिक क्षेत्र। सार्वजनिक क्षेत्र वह क्षेत्र होते हैं जिसमें उत्पादन के सभी साधनों पर सरकार का अधिकार होता है और इनका मुख्य उद्देश्य कहीं ना कहीं लोक कल्याण या जन कल्याण होता है। कई वस्तुएँ, कई क्षेत्र ऐसे होते हैं जो समाज के लिए बहुत आवश्यक हैं, परंतु निजी क्षेत्र उसमें उत्पादन नहीं करना चाहते। परंतु निजी क्षेत्र उस क्षेत्र में, उस कार्य में अपनी कोई भी रुचि नहीं दिखाते। जैसे बाँध निर्माण, सड़क निर्माण, इसमें निजी क्षेत्रों द्वारा कोई रुचि नहीं दिखाई जाती। क्यों? क्योंकि इनका कार्यकाल, इनका निर्माण कार्य बहुत लंबे समय तक चलता है और अधिक समय तक चलने के बाद भी अधिक लाभ प्राप्त होगा या नहीं, इसकी कोई गारंटी उन्हें नहीं होती। बाँध का उत्पादन ऊर्जा के लिए किया जाता है। ऊर्जा समाज के लिए आवश्यक है और सरकार का मुख्य उद्देश्य लोक कल्याण है। सरकार का मुख्य उद्देश्य लोक कल्याण होने के कारण निजी क्षेत्रों में यह भय रहता है कि ऊर्जा के उत्पादन के पश्चात क्या हमें हमारा लाभ मिल पाएगा। इसी प्रकार से सड़क निर्माण सड़क निर्माण के द्वारा निजी क्षेत्रों को किसी भी प्रकार के लाभ की प्राप्ति की कोई संभावना नहीं होती। परंतु कहीं ना कहीं निजी क्षेत्र एवं सार्वजनिक क्षेत्र एक दूसरे पर निर्भर ही करते हैं।
सार्वजनिक क्षेत्रों में कई वस्तुओं का प्रयोग ऐसा किया जाता है जो निजी क्षेत्र द्वारा उत्पादित की जाती हैं और निजी क्षेत्रों में कई वस्तुओं का ऐसा प्रयोग किया जाता है जो वस्तुओं का उत्पादन सार्वजनिक क्षेत्रों में होता है। तो कुल मिलाकर आज के अध्याय में हमने एक अर्थव्यवस्था को समझने के लिए कई क्षेत्रों का अध्ययन किया। प्राथमिक क्षेत्र कृषि क्षेत्र पर आधारित है, द्वितीय क्षेत्र उद्योग पर आधारित है, तृतीय क्षेत्र सेवा पर आधारित है। सेवा का मतलब लाभ कमाना ना हो करके लोक कल्याण है, ऐसा आवश्यक नहीं है। सेवा क्षेत्र का अर्थ है जिसके अंतर्गत सड़क, परिवहन, संचार, पर्यटन यह सब आता है। प्राथमिक, द्वितीय एवं तृतीय क्षेत्र तीनों क्षेत्र एक दूसरे पर पूर्ण रूप से निर्भर करते हैं। अगला क्षेत्र जो मैं आपने आपको बताया, संगठित क्षेत्र। संगठित क्षेत्र जिसमें कम से कम 10 श्रमिक होते हैं। असंगठित क्षेत्र जिसमें प्रमुख रूप से स्वनियोजित आय प्राप्त करने वाले व्यक्ति होते हैं। असंगठित क्षेत्र में वह व्यक्ति आते हैं जिनका उत्पादन के सभी साधनों पर खुद का अधिकार होता है। इसमें छोटे स्तर के व्यापारी आते हैं, रेड़ी पटरी वाले भी आते हैं। अगला क्षेत्र निजी क्षेत्र, जिसका मुख्य उद्देश्य लाभ कमाना है। अंत में सार्वजनिक क्षेत्र। सार्वजनिक क्षेत्र सरकार द्वारा संचालित किया जाता है और इसका मुख्य उद्देश्य लोक कल्याण या जन कल्याण होता है। आप इस अध्याय को अपनी पुस्तक में एक बार पढ़ेंगे तो आपको पूर्ण रूप से प्रत्येक क्षेत्र के बारे में अच्छे से ज्ञान हो जाएगा। नमस्कार।